कैसे हो प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel friend of student में। इस वीडियो क्लास में हम प्रश्नावली तीन दशमलव एक का तीसरा सवाल सॉल्व करेंगे। पहला और दूसरा सवाल हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है और इन दोनों ही सवालों के link मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, आप इन दोनों सवालों को देख सकते हैं। इस चैप्टर का नाम है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। तीसरा सवाल है, दो किलोग्राम सेब और एक किलोग्राम अंगूर का मूल्य किसी दिन एक सौ साठ रुपये था। एक महीने बाद चार किलोग्राम सेब और दो किलोग्राम अंगूर का मूल्य तीन सौ रुपये हो जाता है। हमें क्या करना है, इस स्थिति को बीजगणितीय और ज्यामितीय दोनों रूपों में व्यक्त करना है। यहाँ हमें ये जो कथन दिया है, इस कथन को हमें बीजगणितीय और ज्यामितीय दोनों रूपों में व्यक्त करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस कथन में हमें दो शर्तें दी हुई हैं। इन दो शर्तों से हम दो समीकरणें बनाएंगे और ये दो समीकरणें क्या हो जाएंगी, बीजगणितीय रूप हो जाएंगी। एक आंसर हो जाएगा हमारा, ठीक है। और फिर हम इन समीकरणों को ग्राफ पेपर पर व्यक्त करेंगे तो ये हमारा दूसरा आंसर हो जाएगा, यानी ज्यामितीय रूप हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम समीकरणें बना लेते हैं। तो हम पहली शर्त से पहली समीकरण बनाएंगे, ठीक है। पहली शर्त है दो किलोग्राम सेब और एक किलोग्राम अंगूर का मूल्य एक सौ साठ रुपये है। तो यहाँ हमें एक किलोग्राम सेब का मूल्य एक्स रुपये मान लेना है और एक किलोग्राम अंगूर का मूल्य बाई रुपये मान लेना है, ठीक है। देखो यहाँ हमें दो किलोग्राम सेब और एक किलोग्राम अंगूर का कुल मूल्य एक सौ साठ रुपये दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमें एक किलोग्राम सेब और एक किलोग्राम अंगूर का मूल्य एक्स और वाई मान लेना है, ठीक है। चलिए यहाँ लिख लेते हैं, माना एक के जी सेब का मूल्य एक्स रुपये तथा एक के जी अंगूर का मूल्य बाई रुपये। अब लिखना है हमें प्रश्नानुसार। तो प्रश्नानुसार क्या होगा स्टूडेंट्स, देखो पहली शर्त में हमसे बोला है दो किलोग्राम सेब और एक किलोग्राम अंगूर का मूल्य एक सौ साठ रुपये है। तो यहाँ से हम दो किलोग्राम सेब और एक किलोग्राम अंगूर का मूल्य निकाल लेते हैं कितना होगा। तो देखो एक किलोग्राम सेब का मूल्य एक्स रुपये है तो दो किलोग्राम सेब का मूल्य कितना हो जाएगा, दो एक्स रुपये। तो दो एक्स लिखिए प्लस एक किलोग्राम अंगूर का मूल्य, तो एक किलोग्राम अंगूर का मूल्य है बाईस रुपये। तो ये हो जाता है दो किलोग्राम सेब और एक किलोग्राम अंगूर का कुल मूल्य, और ये सवाल में हमें दिया है एक सौ साठ, तो बराबर में एक सौ साठ, ठीक है। ये हमारी पहली समीकरण हो जाती है। पहली शर्त से हमने पहली समीकरण बना ली। इसी प्रकार से हम दूसरी शर्त से दूसरी समीकरण बनाएंगे, ठीक है। तो दूसरी समीकरण में देखो, दूसरी शर्त में हमें क्या दिया है, चार किलोग्राम सेब और दो किलोग्राम अंगूर का मूल्य तीन सौ रुपये। तो यहाँ लिखेंगे इसी प्रकार चार किलोग्राम सेब, तो चार किलोग्राम सेब का मूल्य कितना हो जाएगा, चार एक्स प्लस दो किलोग्राम अंगूर का मूल्य, तो दो किलोग्राम अंगूर का मूल्य कितना हो जाएगा, दो बाई रुपये। देखो एक किलोग्राम सेब का मूल्य एक्स रुपये है, तो चार किलोग्राम का कितना हो जाएगा, चार गुणा एक्स यानी चार एक्स, ठीक है। और एक किलोग्राम अंगूर का मूल्य बाई रुपये है, तो दो किलोग्राम का कितना हो जाएगा, दो गुणा बाई यानी दो बाई रुपये। ये हो गया हमारे चार किलो सेब और दो किलोग्राम अंगूर का कुल मूल्य। और सवाल में ये हमें कितना दिया, तीन सौ रुपये, तो यहाँ तीन सौ, ये हमारी दूसरी समीकरण हो जाती है, ठीक है। यहाँ हमारा पहला आंसर हो जाता है, ये ज्यामितीय रूप हो जाते हैं, ठीक है। अब हमें इन दोनों समीकरणों को ग्राफ पेपर पर व्यक्त करना है, तो इसके लिए हमें इन दोनों समीकरणों के लिए कम से कम दो दो बिंदु ज्ञात करने होंगे, ठीक है। तो चलिए इनके दो दो बिंदु ज्ञात कर लेते हैं। तो सबसे पहले पहली समीकरण के लिए हम दो बिंदु ज्ञात कर लेते हैं। तो यहाँ लिख लेते हैं समीकरण फर्स्ट के लिए x की हम कोई वैल्यू ले लेते हैं, ठीक है। तो x की वैल्यू हम ले लेते हैं ज़ीरो, माना x बराबर ज़ीरो। अब हमें x की वैल्यू समीकरण एक में रख लेनी है, दो एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ, दो गुणा x की वैल्यू ज़ीरो प्लस वाई बराबर एक सौ साठ। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, दो गुणा ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, बचेगा बाई और इधर बराबर साठ, ठीक है। x बराबर ज़ीरो तो बाई बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ साठ। तो यहाँ से हमें एक बिंदु मिल जाएगा, इसको हम नाम दे देते हैं ए, और इसके निर्देशांक क्या हो जाएंगे, एक्स अक्ष के लिए ज़ीरो कॉमा बाई अक्ष के लिए एक सौ साठ, ठीक है। इसी प्रकार से दूसरा बिंदु ज्ञात कर लेते हैं। तो यहाँ हम लिख लेते हैं पुनः माना, फिर से हमें x की कोई वैल्यू ले लेनी है, माना x बराबर हम यहाँ ले लेते हैं पचास, ठीक है। दो एक्स प्लस बाई बराबर एक सौ साठ, मान रख लेते हैं इसमें अपना, दो का दो गुणा x की वैल्यू पचास प्लस बाई बराबर एक सौ साठ, ठीक है। ये हो जाएगा सौ, पचास दूनी सौ प्लस बाई बराबर एक सौ साठ, तो बाई बराबर कितना हो जाएगा एक सौ साठ और सौ प्लस का इधर आएगा, ये हो जाएगा माइनस का सौ, एक सौ साठ में से सौ को घटाएंगे साठ बचेगा। एक्स बराबर पचास तो बाई बराबर साठ, यहाँ से हमें दूसरा बिंदु मिल जाता है, इसको हम बी बोल देते हैं। और इसके लिए निर्देशांक क्या होंगे, एक्स का पचास कॉमा वाई के लिए साठ, ठीक है, दो बिंदु हो जाते हैं ये। इसी तरह से हम दूसरी समीकरण के लिए दो बिंदु ज्ञात कर लेते हैं। तो लिख लेते हैं समीकरण सेकंड के लिए माना फिर से हमें x की कोई वैल्यू ले लेनी है तो हम ज़ीरो ले लेते हैं, माना x बराबर ज़ीरो। अब इसे हमें अपने दूसरे समीकरण में रख लेना है, चार एक्स प्लस दो वाई बराबर तीन सौ, ये हमारी दूसरी समीकरण है, ठीक है। इसमें हमें x की वैल्यू ज़ीरो रख लेना है, तो चार गुणा x की वैल्यू ज़ीरो प्लस दो वाई बराबर तीन सौ, तो चार गुणा ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, बचेगा क्या, दो वाई बराबर तीन सौ। तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, तीन सौ, दो आ जाएगा बटे में, दो से तीन सौ, एक सौ पचास बार में कैंसिल, तो वाई बराबर हो जाएगा एक सौ पचास, एक्स बराबर ज़ीरो, वाई बराबर एक सौ पचास। तो यहाँ हमें दूसरी समीकरण के लिए पहला बिंदु मिल जाता है, इसको नाम दे देते हैं सी, और इसके निर्देशांक क्या रहेंगे, एक्स के लिए ज़ीरो, वाई के लिए एक सौ पचास, ठीक है। इसी तरह से हम दूसरा बिंदु ज्ञात कर लेते हैं। पुनः हमें फिर से x की कोई वैल्यू ले लेनी है, ठीक है। पुनः माना x बराबर सेवेंटी फाइव ले लेते हैं, ठीक है। तो चार एक्स प्लस दो वाई बराबर तीन सौ, चार गुणा एक्स की वैल्यू पिचहत्तर प्लस दो वाई बराबर तीन सौ, तो पिचहत्तर चौक ये हो जाएगा तीन सौ, ठीक है। पिचहत्तर गुणा चार तीन सौ प्लस दो वाई बराबर तीन सौ, तीन सौ की साइड चेंज कर लेते हैं, दो वाई बराबर इधर है तीन सौ, यहाँ ये प्लस का तीन सौ इधर आकर माइनस का तीन सौ हो जाएगा, तो हमें क्या मिलेगा, दो वाई बराबर तीन सौ माइनस तीन सौ ज़ीरो, तो वाई बराबर ज़ीरो बटे में दो, ठीक है। दो से ज़ीरो को भाग दोगे ज़ीरो मिलेगा, वाई बराबर हमें ज़ीरो मिल जाएगा, एक्स बराबर पिचहत्तर, वाई बराबर ज़ीरो। तो यहाँ हमें समीकरण दो के लिए दूसरा बिंदु मिल जाता है, इसको डी बोल देते हैं, और इसके लिए निर्देशांक क्या होंगे, एक्स का होगा पिचहत्तर और वाई का ज़ीरो, ठीक है। अब इन बिंदुओं को हम ग्राफ पेपर पर व्यक्त कर लेते हैं। तो स्टूडेंट्स, ग्राफ पेपर पर हमें कुछ इस तरह से एक्स अक्ष और वाई अक्ष खींच लेना है। ये हमारा मूल बिंदु है और मूल बिंदु के निर्देशांक होते हैं ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, यानी एक्स अक्ष का निर्देशांक भी ज़ीरो होता है और वाई अक्ष का निर्देशांक भी ज़ीरो होता है। और हमने पैमाना लिया है एक बड़ा बॉक्स, यानी एक बड़ा वर्ग बराबर पचास मात्रक, ठीक है। तो एक हमारा पचास मात्रक का, दो सौ का हो जाएगा, तीन एक सौ पचास, चार दो सौ, इसी तरह से ऊपर, ठीक है। मूल बिंदु के बाईं ओर एक्स के माइनस वाले निर्देशांक होते हैं और नीचे की ओर बाई के माइनस वाले निर्देशांक होते हैं। तो हमारे लिए सवाल में कोई भी माइनस वाला निर्देशांक नहीं मिला है, तो हमने इन माइनस वाले निर्देशांकों को नहीं लिखा है, ठीक है। अब हम अपने बिंदुओं को अंकित कर लेते हैं। तो पहली समीकरण के लिए हमें बिंदु मिला है ए, और ए के निर्देशांक हैं ज़ीरो कॉमा एक सौ साठ, यानी एक्स का निर्देशांक ज़ीरो और वाई का निर्देशांक एक सौ साठ, ठीक है। तो एक्स का ज़ीरो निर्देशांक यहीं रहेगा, ना तो हमें इधर जाना है ना इधर जाना है, क्यों? क्योंकि एक्स का निर्देशांक है ज़ीरो, तो एक्स अक्ष पर तो हम यहीं रहेंगे और वाई पर हमें 160 जाना है, तो 160 किधर जाएंगे? ऊपर की ओर, ठीक है। ये हमारा 150 हो जाएगा, दो छोटे बॉक्स और ले लेंगे तो ये हो जाएगा 160। भाई पूरा एक बड़ा बॉक्स 50 का है और एक पूरे बड़े बॉक्स में छोटे छोटे 10 बॉक्स हैं, तो एक बॉक्स हो जाएगा 5 का, दो बॉक्स हो जाएंगे 10 के, ठीक है। तो ये हमारा बिंदु हो जाता है ए और इसके निर्देशांक ज़ीरो कॉमा एक सौ साठ, ठीक है। और दूसरा बिंदु समीकरण एक के लिए मिला है बी और इसके निर्देशांक है पचास कॉमा साठ, यानी एक्स अक्ष पर पचास और वाई अक्ष पर साठ। तो देखो यहाँ से इधर चलेंगे, एक्स अक्ष पर पचास, फिर ऊपर की ओर साठ, तो यहाँ पर पचास हो जाएगा वाई अक्ष के लिए, दो बॉक्स और ले लेते हैं तो ये हो जाएगा साठ यहाँ पर। ये हमारा हो जाता है बी बिंदु, ठीक है, बी बिंदु और इसके निर्देशांक पचास कॉमा साठ। अब इन दोनों बिंदुओं को हमें मिला लेना है, तो ये आलेख हमारा समीकरण फर्स्ट के लिए हो जाता है, ठीक है, ये वाला। तो समीकरण फर्स्ट हमारी क्या है, दो एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ, ठीक है। ये सरल रेखा ए बी, ये हमारी दो एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ का आलेख हो जाता है। अब हमें दूसरी समीकरण के लिए बिंदु अंकित कर लेने हैं। तो दूसरी समीकरण में हमें पहला बिंदु मिला है सी और इसके निर्देशांक हैं ज़ीरो कॉमा एक सौ पचास। तो एक्स अक्ष पर ज़ीरो और वाई अक्ष पर एक सौ पचास, तो एक्स अक्ष पर तो हम यहीं रहेंगे और वाई अक्ष पर हमें ऊपर जाना है एक सौ पचास, तो एक सौ पचास हमारा ये रहा, ठीक है। ये है हमारा बिंदु सी और इसके निर्देशांक ज़ीरो कॉमा एक सौ पचास। ऊपर वाला बिंदु एक सौ साठ है, ठीक है, और ये एक सौ पचास है, ये बिंदु हमारा सी हो जाता है। अब हम दूसरा बिंदु भी अंकित कर लेते हैं समीकरण दो का। तो दूसरा बिंदु है हमारा डी और इसके निर्देशांक हैं पिछहत्तर कॉमा ज़ीरो, यानी एक्स अक्ष पर पिछहत्तर और वाई अक्ष पर ज़ीरो। तो इधर से हम चलेंगे पिछहत्तर, ये पचास हो जाएगा और आधा बॉक्स और ले लेते हैं, ये पच्चीस हो जाएगा, पचास प्लस पच्चीस पिछहत्तर, ठीक है। और बाई अक्ष का निर्देशांक है ज़ीरो, तो बाई अक्ष पर हमें चलना ही नहीं है, तो यहीं पर हमारा हो जाएगा बिंदु डी, ये हमारा बिंदु डी है और इसके निर्देशांक पिछहत्तर कॉमा ज़ीरो। अब इन दोनों बिंदुओं को हमें मिला लेना है।
ये आलेख हो जाता है दूसरी समीकरण के लिए, ये वाला आलेख। और दूसरी समीकरण है हमारी चार एक्स प्लस दो वाई बराबर तीन सौ, ठीक है। ये हमारा ज्यामितीय रूप हो जाता है, यहाँ हमारा आंसर कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। मिलते हैं अपने अगली वीडियो क्लास में।